हेलो फ्रेंट्स, वेलकम बाक तो मा यूट्यूब चैनल दाट इस सेवी फोरेंसिक्स तो फ्रेंट्स, अब टोड़ेश टॉपिक इस फ्लोचार्ट फोर पेंट एक्जामिनेशन तो यहाँ पर हम देखेंगे कि फोरेंसिक लाब में जो पेंट सैंपल मिलता है, पेंट एविडेंस होता है तो उसके लिए एक सिक्वेंशियल प्रोसेसिंग कैसे रहती है, ठीक है और उसकी बेशियों पर हमदेखेंगे कि हमको एडेशनल सैंपल की रीक्वाइ्मन्ट है या नहीं है अगर पेंट के जो सैंपल आया है, वह कम है या ज्यार्द है तो वह हम उस बेशियों पर रिक्वाइर्मन्ट लगीगी तो, हम एक्स्टर स्को्त को मांगेगे मतलब बोलेंगे कि हमें additional sample चाहिए अगर नहीं चाहिए तो नहीं कहेंगे ठीक है तो जब हमें पास sample हो जाता है तो सबसे पहले तो हम उसका physical characteristics का examination करते हैं तो physical characteristics का examination like उसका color है उसकी thickness है मतलब जो कुछ हमें physically देख सकते हैं तो इसके बारे में detail में हम next video में देखेंगे जहाँ पर हम पूरा physical examination पर बात करेंगे तो अगर जो paint evidence मिला है अगर वो physical characteristics अगर उसकी similar है तो हम next step पर proceed कर जाएंगे लेकिन अगर similar नहीं है just similar है तो वो हम सीधे वहीं पर report त्यार कर देंगे कि जो paint evidence आपने भेजा है standard or question sample का वो similar नहीं है अगर आपको similar मिल गया तो आप next step पर आगे तो वहाँ पर potential physical match होगा तो इस step में हम थोड़ा सा examination में next step आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा detailed analysis होगी paint evidence की तो अगर वो physically match हो रहा है तो हम next step पर जाएंगे और physically match नहीं हो रहा है तो हम sample को analytical approach के लिए next भेज देंगे तो अगर match हो रहा है तो next step आती है examine, edge fit, surface history, substrate history, etc तो इस तरह से यहाँ पर कुछ examination रहते हैं तो यहाँ पर अगर physically match हो जाता है तो हम report कर देंगे कि हाँ यह यह similar है अगर यहाँ पर भी physically match नहीं हो पाता है तो हम वापस से वही no वाले condition में आ जाएंगे जो कि है evaluate sample for analytical approach तो यहाँ पर जो हमें paint का evidence मिला है उसके बारे में थोड़ा सा और जादा detail में आ जाएंगे मतलब उसके जो chemical components होते हैं धिरे-धिरे वहाँ पर आ जाएंगे तो उसके लिए हमें sample का preparation करना होता है और जो examination होता है यहाँ पर generally instruments अलग-अलग use किये जाते हैं तो कौन-कौन से instruments use होते हैं वह उसके लिए भी next अलग से video आएगा separate वह यहाँ पर मैं नहीं बता पाऊंगी तो जब sample हमने preparation कर लिया तो sample preparation करने के बाद में हमें examination क्या क्या करना होता है तो यहाँ पर basically तीन चीज़े होती है chemical component में जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ paint के chemical composition वाले वीडियो में अगर आपने नहीं देखा है तो उसका जो description मैं लिंक देदूँगी वहाँ से आप देख लिजेगा तो यहाँ पर तीन चीज़ों का examination होता है तो यहाँ पर basically तीन चीज़ों की examination होता है और एक optional में रहता है solvent और microchemical तो वहाँ पर हम solvent का भी examination करते हैं और solvent हमें तभी मिलेगा जब paint हमको liquid state में मिलता है तो यह पूरी procedure रहता है कि किस किस sequence में हमें किस examination की step पर जाना चाहिए paint के examination में तो यहाँ पर मैंने आपको overall एक detail बता दिया है इसके बाद में जो physical examination होता है instruments use होता है chemical examination होता है कौन-कौन जे test होते हैं तो उसके बारे में हम separate video में next देखेंगे ठीक है तो यहाँ पर यह video complete होता है और आप मुझे follow कर सकते हैं instagram, telegram, linkedin and blog पे और अगर आपको मेरी यह video पसंदार है तो please like कर दीजेगा अपने friends के साथ में share कर दीजेगा और अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो please मेरी चैनल को subscribe भी कर दीजेगा और bell icon प्रेस कर दीजेगा जिससे आपको मेरी सारी latest updates मिलती रहें and thank you so much for watching